स्वागत है एक और शानदार वीडियो में। आप देख रहे हैं आपका प्यारा चैनल CHO academy. दोस्तों यूपी CHO 5505 waiting list है वो जारी कर दी गई है। waiting list है वो यहाँ पर 2000 कैंडिडेट की, जैसा कि हमने आपको पहले ही बता दिया था कि 1500 से प्लस यहाँ पे waiting list आने वाली है और उसी हिसाब से यहाँ पर waiting list निकाली गई है। 1500 से ज़्यादा यानी कि 2000 waiting list यहाँ पे निकाली है कैंडिडेट की। सभी कैंडिडेट को waiting list वालों को बहुत बहुत CHO academy चैनल के माध्यम से बधाई हो, क्योंकि हमने भी मेहनत करी और आप लोगों ने भी मेहनत करी। grievance portal चालू करवाया, मेल करी, उसके बाद यहाँ पे रिजल्ट है वहाँ पर आप लोगों को कास्ट सर्टिफिकेट में कुछ बेनिफिट हो सकता है। grievance portal open किया, उसमें कुछ आपको यहाँ पे मेल के ज़रिए या फिर grievance portal के तहत कुछ बेनिफिट मिल सकता है। बाकी जो सेकंड नंबर अपना पॉइंट है, ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को ज़्यादा मौका नहीं मिला है, क्योंकि जो लिस्ट निकाली है उस लिस्ट में जनरल वाले कैंडिडेट हैं वो बहुत ही ज़्यादा हैं और सबसे ज़्यादा जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट को सिलेक्ट किया है इस वैकेंसी waiting list में। जी हाँ दोस्तों, और ये भी यहाँ पे देखने को और सुनने को मिला है कि जिन नंबर कैंडिडेट के कम नंबर हैं उन कैंडिडेट को मौका मिला है और जो ज़्यादा वाले नंबर वाले कैंडिडेट हैं उन कैंडिडेट को यहाँ पे मौका नहीं दिया है। तमाम बातें इस वीडियो में हम बात करेंगे, तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिएगा। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों आपके सामने है जो किस तरीके से यहाँ पे cut off रही है, कैटेगरी वाइज आप लोगों को यहाँ पे दिखाना चाहूँगा। जो waiting list आई है निकल के 2000 कैंडिडेट की, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि जनरल वाले के है 48 तक यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है, 48 नंबर वालों तक यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है। ईडब्ल्यूएस है वो उनचालीस थर्टी नाइन तक यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है और जो ओबीसी कैंडिडेट है उनका 45.80 वाले कैंडिडेट का यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है और जो एससी वाले कैंडिडेट हैं उनका 41 प्लस में waiting list में नाम आया है। और लास्ट में हम एसटी कैटेगरी की बात करें तो 40 से 36 तक यहाँ पे waiting list में इन कैंडिडेट के नंबर हैं, cut off यहाँ पे रही है। तो इस जो cut off निकाली गई है वो जो हमने पहले बताई थी एक्सपेक्टेड, उसी के हिसाब से यहाँ पे cut off waiting list की भी सेम रखी गई है। बाकी हम अगर वैकेंसी में कोविड एक्सपीरियंस को लेकर बात करें कि किन किन कैंडिडेट को यहाँ पे कोविड एक्सपीरियंस नंबर ऐड हुआ है, तो दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जिन कैंडिडेट के यहाँ पे नंबर कम है उनका सिलेक्शन हुआ है और कैंडिडेट जो ज़्यादा है उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, तो वो कैंडिडेट यूपी एनएचएम को यहाँ पे मेल कर सकते हैं और अपनी आरटीआई के तहत जानकारी ले सकते हैं कि किस हिसाब से यहाँ पे सिलेक्शन है वो हुआ है और waiting list है वो निकाली है। क्योंकि हमने आप लोगों के लिए यहाँ पे कैंपेन चलाया था और उस कैंपेन में आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिला था, सभी कैंडिडेट को मिला था।
सभी कैंडिडेट को यहाँ पे धन्यवाद बोलना चाहूँगा कि हमारा यहाँ पे सहयोग किया और आप लोगों को भी हमारा कुछ सहयोग यहाँ पे प्राप्त हुआ। तो जो कैंडिडेट चैनल पे फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें भी और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे आने वाली तमाम सी एच ओ वैकेंसीज़ की अपडेट जानने के लिए बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर प्रेस कर लें। और जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि यूपी एन एच एम की जो कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की जो भी अपडेट है, टाइम टू टाइम आप लोगों को हमने प्रोवाइड करवाई थी। हर एक अपडेट जिस वैकेंसी जिस दिन से स्टार्ट हुई उस दिन से लेकर और आज waiting list तक। और हमने waiting list को लेकर बता ऑलरेडी पहले ही बता दिया था कि दिसंबर महीने में आपको waiting list है वो देखने को मिल जाएगी। और वैसा ही हुआ दोस्तों, waiting list है वो आ गई है 2000 कैंडिडेट की। और waiting list में सबसे ज़्यादा कैंडिडेट हैं जनरल वाले कैंडिडेट। जो ओबीसी वाले कैंडिडेट हैं वो भी जनरल में चले गए हैं, तो उस हिसाब से यहाँ पे जनरल की है वो बहुत ज़्यादा waiting list यहाँ पे उन्नीस में से सभी कैंडिडेट की ये मान लो 90 परसेंट कैंडिडेट हैं वो जनरल वाले कैंडिडेट इसमें ऐड हो गए हैं जो 2000 waiting list यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं। अब यहाँ पे हम जानेंगे कि यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर डाला हुआ कैंडिडेट का, फादर्स नेम है और अप्लीकेंट नेम है और शॉर्ट लिस्टेड कौन सी कैटेगरी से शॉर्ट लिस्ट हुए हैं और उनको कौन सा प्रोग्राम स्टडी सेंटर मिला है जो पीएससी मिला है। तो वो यहाँ पे बहुत लंबी लिस्ट डाली हुई है। सभी अपना कैंडिडेट इस लिस्ट के तहत नाम देख सकते हैं और अपना जो पीएससी है वो देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ पे पीएससी मिला है। और बाकी जो भी कुछ अपडेट होगा हमारे चैनल के माध्यम से आप लोगों को टाइम टू टाइम प्रोवाइड आगे भी हम करवाते रहेंगे। तो बार बार बोलना चाहूँगा कि वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों यूपी एन एच एम की जो भी अपडेट है वो हमारे चैनल पर आप कम्युनिटी में जाके और अंदर वीडियो में जाके आप देख सकते हैं। तमाम सारी जानकारी आप लोगों को वहाँ पर मिल जाएगी। और जो 4000 वैकेंसी अभी निकाली है, किस तरीके से आप लोगों को फॉर्म फिलअप करना है और उस वैकेंसी में जो कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर जो क्या क्राइटेरिया रखा गया है, तमाम बातें उस वीडियो में लाइव सेशन में आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया गया है। अब यहाँ पे जो कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर 2000 शॉर्ट लिस्टेड जो कैंडिडेट हुए हैं, उन कैंडिडेट को डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में कब जाना है और कितना अपना डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है और किस डॉक्यूमेंट बेस पे यहाँ पे आपका सिलेक्शन हो सकता है, वो तमाम सारी बातें आपको अलग से वीडियो में देखने को मिलेगी। शाम तक आपको वीडियो मिल जाएगा और टेलीग्राम चैनल पे आपको ये पूरी पीडीएफ वो लेंथ ही मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप चैनल हमारा ज्वाइन नहीं किया है तो CHO academy नाम से टेलीग्राम ग्रुप चल रहा है, वहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं जो पॉइंट नंबर सबसे पहले है कि it is to inform that the in reference to the letter number इतना डेटेड बारह ग्यारह दो हज़ार बाईस through which is a list of पाँच हज़ार short listed candidate copy of advertise enclose was share of C C H N training के लिए लिस्ट है वो निकाल दी गई है। तो सभी कैंडिडेट को, तमाम कैंडिडेट को जो हमारा सहयोग किया है और हमारे साथ चले हैं और तमाम जो कैंडिडेट अभी भी waiting list में है उन तमाम कैंडिडेट को बोलना चाहूँगा कि कोविड एक्सपीरियंस को लेकर अपने क्यूआर वाला कोड है, क्यूआर कोड वाला जो एक्सपीरियंस है वो अपना जिस जिस हॉस्पिटल में जहाँ जहाँ डिपार्टमेंट में काम किया वहाँ से आप बनवा लें। और और दोस्तों लास्ट में बोलना चाहूँगा कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर, क्योंकि कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर कैंडिडेट में बहुत सी भ्रांतियाँ हैं कि यूपी में है वो जो लेखपाल है का फादर साइड का कास्ट सर्टिफिकेट नहीं बना कर दे रहे हैं। तो अभी भी जो जितनी वैकेंसी निकली है यहाँ पर, उन सभी वैकेंसियों में फादर साइड का ही कास्ट सर्टिफिकेट मान्य है और साफ साफ यहाँ पे रिक्रूटमेंट में लिखा गया है। तो तमाम उन सभी कैंडिडेट को बोलना चाहूँगा जो शॉर्ट लिस्टेड हो चुके हैं waiting list में और जो waiting list आनी है सेकंड waiting list, उन सभी कैंडिडेट को, तमाम भाई बहन को बोलना चाहूँगा कि अपने फादर साइड का है शॉर्ट सर्टि waiting list के लिए आप तमाम अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी रखिएगा। और जो सत्रह हज़ार पोस्ट निकली है A N M pharmacist, lab technician और स्टाफ नर्स की, उन सभी कैंडिडेट में भी अब कास्ट सर्टिफिकेट है वो फादर साइड का ही मांगा गया है। तो बार बार रिक्रूटमेंट में यही एक लाइन यहाँ पे एन एच एम की तरफ से डाली गई है। तो प्लीज़ सभी कैंडिडेट जो यूपी के कैंडिडेट हैं वो फादर साइड का अपना सर्टिफिकेट जिस हिसाब से बने उस हिसाब से बनाकर रेडी रखें आप अपने ज्वाइनिंग के लिए, अपने सिलेक्शन के लिए। तो सभी कैंडिडेट को एक बार फिर से धन्यवाद बोलना चाहूँगा। और इस वीडियो का और एक्सप्लेन बताने का आप लोगों को यही मतलब था कि जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं उनके पास अभी भी मौका है, स्लिप बनवा सकते हैं। और जनरल में ज़्यादा कैंडिडेट जाने का यही रीज़न रहा है कि जो ओबीसी वाले कैंडिडेट हैं वो ज़्यादा कैंडिडेट कास्ट सर्टिफिकेट को लेके यहाँ पे रिजेक्ट कर दिए गए और वो जनरल की कैटेगरी में काउंट कर लिए गए हैं। इसी के कारण इस जो लिस्ट निकाली गई है उसमें सबसे ज़्यादा जनरल के कैंडिडेट हैं वो सेलेक्ट हुए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर ओबीसी के कैंडिडेट बहुत ही कम संख्या में है इस लिस्ट में। तो तमाम सारी बातें इस वैकेंसी को लेकर आप लोगों को मैंने बता दी है। बाकी जो भी कुछ दिक्कत है तो वो आप आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपको बिल्कुल रिप्लाई दिया जाएगा। अगले वीडियो में आप लोगों को मैं प्रूफ के साथ दिखाना चाहूँगा कि किन कैंडिडेट का यहाँ पे कम नंबर है उनका भी यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है, और जो ज़्यादा नंबर वाले हैं वो भी इस लिस्ट में नाम नहीं है उनका, तो वो अगले वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तब तक के लिए नमस्कार।